Jai Hind dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, एक नई वीडियो आपके लिए फिर से हाजिर है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ से संबंधित 25 क्वेश्चंस के बारे में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए डिफेंस से संबंधित क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते रहते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ भी एक ऐसा ही टॉपिक है। जैसे दोस्तों, आप जो अपनी स्क्रीन पर नाम देख रहे हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और जो भी अर्धसैनिक बल हैं जिनकी एसएससी जीडी के थ्रू भर्ती होती है, इनकी जो दोस्तों रिटन एग्जाम होता है, मतलब लिखित परीक्षा होती है, इनमें संयुक्त राष्ट्र संघ से दो या तीन क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आज ये जो 25 क्वेश्चंस हैं, अगर आप ये 25 क्वेश्चंस को पूरा देख लेते हैं तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप 100% जो भी आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आएंगे उनको सही करके आएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और अगर video pasand aaye तो video को like और share करना ना भूलें। तो क्वेश्चन नंबर वन है, UNO का फुल फॉर्म क्या है? UNO दोस्तों बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए। यहाँ पर पूछ रहा है ये कि UNO की फुल फॉर्म क्या है। तो UNO की फुल फॉर्म है दोस्तों United Nation Organization. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना किस वर्ष हुई? तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है 24 अक्टूबर 1945 के लिए। जी हाँ दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 के लिए हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? ठीक है, तो इंडिया के ऐसे कौन से प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण दिया? तो उनका नाम है दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी। क्वेश्चन नंबर फोर है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है आपका 24 अक्टूबर के लिए। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में। और न्यूयॉर्क कहाँ पर है? न्यूयॉर्क है अमेरिका में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के जो वर्तमान महासचिव हैं इनका नाम है एंटोनियो गुटेरेस। लेकिन दोस्तों आपको एक बात और पता होना चाहिए कि इनसे पहले अगर यहाँ पर यह आ जाता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्व महासचिव कौन है तो उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्व महासचिव हैं जो कि एंटोनियो गुटेरेस से पहले थे, उनका नाम था बान की मून।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य राष्ट्रों की कुल संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है एक सौ तिरानवे। इस समय दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के जो स्थायी जो अस्थायी सदस्यों की संख्या है उनकी संख्या है एक सौ तिरानवे, ठीक है, और स्थायी सदस्यों की संख्या पाँच है। आगे की वीडियो में आपके लिए कौन कौन से स्थायी सदस्य हैं वो भी बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो संयुक्त राष्ट्र सभा की प्रथम महिला अध्यक्ष थी श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित, जो कि एक इंडियन थी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का अधिकार किसे प्राप्त है? संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का अधिकार किसको प्राप्त है? ठीक है, अब ये वीटो शब्द को आप ध्यान में रखिएगा। आगे मैं आपके लिए क्वेश्चंस डाला है जिसमें वीटो के लिए आपको पूरे तरीके से मैंने ब्रीफ किया है कि वीटो है क्या। ठीक है, तो दोस्तों जो सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य होते हैं उनके लिए संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का अधिकार प्राप्त होता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर किसी भी देश ने कोई भी प्रस्ताव पारित कर समय वीटो पावर का इस्तेमाल कर लिए तो वो प्रस्ताव पारित नहीं हो सकता। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों के लिए वीटो का अधिकार प्राप्त है। क्वेश्चन नंबर दस है, संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का क्या अर्थ है? तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है निषेधात्मक वोट, यानी कि मैं मना करता हूं। और अगर मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर संयुक्त राष्ट्र संघ के किसी भी स्थायी सदस्य ने वीटो का इस्तेमाल कर लिया तो कोई भी प्रस्ताव पारित नहीं हो सकता। ठीक है, वीडियो में क्वेश्चंस और भी हैं, लेकिन आपको उससे पहले एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य मुख्य उद्देश्य क्या है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्य कौन-कौन से देश हैं? ठीक है, तो संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्य पांच देश हैं, जिसमें अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन और चीन है। ये हैं दोस्तों पांच सदस्य जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्य हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे का कहाँ स्थित है? मतलब क्वेश्चन है ये कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है, और अंतर्राष्ट्रीय इसके लिए दोस्तों आईसीजे भी बोलते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। ठीक है, तो इसका जो मुख्यालय है वो हेग नीदरलैंड में स्थित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र की मूल प्रति कहाँ सुरक्षित रखी गई है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र की मूल प्रति को अमेरिका के राष्ट्रीय पुरालेखागार में सुरक्षित रखा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग कौन कौन से हैं? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग हैं महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक सामाजिक परिषद, सचिवालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और न्यासी परिषद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल संकट कोष यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनिसेफ का मुख्यालय है दोस्तों न्यूयॉर्क अमेरिका में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यपालिका को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सही आंसर है सुरक्षा परिषद। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो कार्यपालिका होती है उसके लिए कहते हैं हम सुरक्षा परिषद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, संयुक्त राष्ट्र संघ की चार्टर में कितने शब्द, धाराएं व अध्याय हैं? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो चार्टर है उसमें कितने शब्द, धाराएं और अध्याय है? तो इसमें दोस्तों दस हजार शब्द हैं, एक सौ ग्यारह धाराएं हैं और उन्नीस अध्याय हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय हेतु भूमि किसने दान में दी थी? तो दोस्तों जो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है न्यूयॉर्क अमेरिका में, इसके लिए जो भूमि दान में दी थी, जमीन मतलब लैंड जो दान में दी थी वो किसने दी थी? तो उनका नाम है दोस्तों जॉन डी रॉकफेलर, जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय के लिए अपनी जमीन दान में दे दी थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय कब बनकर तैयार हुआ? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है वो उन्नीस सौ बावन में बनकर तैयार हुआ था। क्वेश्चन नंबर नाइन ट्वेंटी वन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सही आंसर है महासचिव। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि संयुक्त राष्ट्र संघ के जो महासचिव होते हैं उनका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रमुख व्यवस्थापिका का नाम बताइए। तो इसकी जो प्रमुख व्यवस्थापिका होती है उसका नाम होता है महासभा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन कौन सा है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की लाइब्रेरी किस नाम से जानी जाती है? तो दोस्तों जो संयुक्त राष्ट्र संघ की लाइब्रेरी है वो जानी जाती है हैमरसोल्ड लाइब्रेरी नाम से, ठीक है। तो ये थे 25 क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर आपको जो एग्जाम्स जो वीडियोस मिलती हैं वो केवल डिफेंस के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए हम बनाते हैं, ठीक है। तो अगर मैं आपके लिए इतना कर रहा हूँ कि केवल डिफेंस के एग्जाम्स के लिए ही मैं आपको वीडियोस दे रहा हूँ डेली, तो दोस्तों आपका भी फर्ज बनता है कि हमारे वीडियो के लिए शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाई को सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।